इसकी settings हम किस तरीके से कर सकते हैं? यहाँ पर मैं आपको सब बताने वाला हूँ तो वीडियो पूरी और विल्कुल ध्यान से जरूर देखिएगा सबसे पहले यहाँ पर आपको अगर आना है simply आपको अपने phone की settings को open कर लेना है यहाँ से अभी आप scroll करेंगे नीचे तो यहाँ पर आपको location को option देख जाता है simply इसपर आपको tap कर लेना और उसे उपन कर लेना है अगर आप यहासे location on करते हैं और आपको पता दूँ आप एक और जगे से भी location को अप्शन बिलता है यहाँ से भी location अपनी on कर सकते हैं तो यहां पर देखिए, एप permissions आपको मिल जाती है, कितनी application को आपने यहां पर permission दी है, कि वो आपकी location जान सके, तो यह तो रिस्की भी होता है, लेकिन आपको इसे allow नहीं करना चाहिए, तो यह off कर देना चाहिए, देखिए, deny कर देना चाहिए, मैंने भी इसे दे रखी है, Google यह लोग सब को अपनी लोग, मत बताएं, security के लिए वैसे आप बता सकते है, अगर आपको trust है, यह companies में, बट मुझे नहीं है, तो मैं इनको अपनी permissions नहीं दूगा, एक एक करके सारी permissions यहां से deny कर दूगा, क्योंकि मुझे trust नहीं है इन companies पे, ठीक है, यह location monitor करती है, वो इ यह सब मुझे नहीं चाहिए, यह करके मैं इसे सब off कर दूगा, अब बैंक्स को तो कभी नहीं देना यह, यह सब permissions, बैंक्स तो सबसे पहले पर, वो करेंगी, सब को deny, deny कर दीजे, location की permissions किसी को नहीं देना, turn off, Okay, यहां पर सारी permissions मैंने off कर दी है, यहां पर recent की permission, premium की request और यहां पर इतने भी email account है, सारी यहां पर आप आप on कर सकते हैं, कुछ इसी तरीके से होती location की setting, यानि कि यहां पर आप location on कर देंगे, तो आप map भी देख सकते हैं, अपने map की settings में जाकर, accuracy पता चल जाएगी, Wi-Fi Bluetooth की accurate location में, यह अच्छा भी होता है और बुरा भी होता है, तो आपको अगर trust है, तो इसे on रखें, लेकिन मैं इसे off ही रखता हूँ, जब मुझे जरूरत होती है, तो आप on करता हूँ, वीडियो पसंद आई हो, तो टेक्स लोग को subscribe कर दें, अपना बहुच ज्यादा ख्य रखें लाओ